Good morning dear students. Gayatri Vidya Mandir senior secondary school Sanchore के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। हम यहाँ पे क्लास ट्वेल्थ सब्जेक्ट आपका इंग्लिश का, जो हमारी फर्स्ट बुक है रेनबो, उसके इससे पहले तीन लेसन जो हैं हम कंप्लीट कर चुके हैं, उनको हम पढ़ चुके हैं। और आज हमारा ये जो लेसन है वो फोर्थ लेसन है, जिसका शीर्षक, जिसका टाइटल है लॉस्ट स्प्रिंग, और इसके ऑथर हैं अनीस जंग। सबसे पहले तो आपको ये जो टाइटल है इसके बारे में बताना चाहूँगा। लॉस्ट स्प्रिंग का यहाँ पे तात्पर्य है खोया हुआ बसंत। इसका जो शाब्दिक अर्थ है वो खोया हुआ बसंत। और यहाँ पे जो स्प्रिंग वेदर है, जो बसंत मौसम है, उसका जो कंपैरिजन है, उसकी जो तुलना है वो चाइल्डहुड से की गई है। यानी हम कह सकते हैं यहाँ पे खोया हुआ बचपन, खोया हुआ बचपन। ऐसे कुछ बच्चों की यहाँ पे कुछ एक एपिसोड्स, कुछ घटनाएँ, कुछ कहानियाँ आपको बताई गई हैं, जो बच्चे पारिवारिक परिस्थितियों के कारण बचपन से ही अपने माता-पिता के साथ उनके कार्य में हाथ को बटाने लगते हैं, जो अपने बचपन का आनंद नहीं ले पाते, अपने बचपन को नहीं जी पाते हैं। इस प्रकार के कई प्रकार के ऐसे बच्चों को आप निश्चित रूप से अपने समाज में, अपने आसपास देखते होंगे। उन्हीं की ये कहानियाँ जो हैं यहाँ पे दे रखी हैं। तो आज सबसे पहले तो इस लेसन का जो भी इम्पोर्टेंट, जो इसके डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं, इम्पोर्टेंट जो वर्ड्स हैं, हम पहले उनको एक बार लर्न कर लेते हैं और उसके बाद हम इसका पैराग्राफ देखते हैं। देखें, एक वर्ड यहाँ पे दे रखा है डियर स्टूडेंट्स, जिसका तात्पर्य है गार्बेज। और निश्चित रूप से आपको पता भी होगा कि गार्बेज का जो तात्पर्य है वो होता है कचरा या कूड़ा भी कहते हैं। ओके, डस्ट। नेक्स्ट वर्ड है आपका एनकाउंटर। और एनकाउंटर का तात्पर्य यहाँ पे मुलाकात हो जाना, मिल जाना है। वैसे तो आपको बता दूँ इनकाउंटर मुठभेड़ भी होता है, इसको हम मीट भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? मीट यानी मुलाकात। इसके अलावा एक वर्ड आपका यहाँ दे रखा है स्क्राउंजिंग, या फिर स्क्राउंज बोल सकते हैं। स्क्राउंजिंग का तात्पर्य ढूंढते हुए, जिसको आप कह सकते हैं सर्च। सर्च मीन्स भी तलाश या ढूंढना या खोजना। एक वर्ड है यहाँ पे आपका गोल्ड, और गोल्ड से तात्पर्य जो है वो वैसे तो सोना होता है, लेकिन यहाँ पे धन या संपत्ति। एक वर्ड है यहाँ पे गार्बेज डम्प्स, गार्बेज डम्प्स, और गार्बेज डम्प्स का जो तात्पर्य है वो है कचरे का ढेर। डंप मतलब जहाँ पे कचरे को गिराया जाता हो। एक वर्ड है यहाँ पे आपका स्टॉर्म, आप जानते भी होंगे स्टॉर्म का यहाँ पे तात्पर्य है तूफान, तेज हवाएँ। एक वर्ड यहाँ पे आपका लिखा हुआ है स्वेप्ट अवे, और स्वेप्ट अवे का तात्पर्य है बहा के ले जाना, स्वीप अवे कर देना। नेक्स्ट वर्ड आपका है यहाँ लुक फॉर, और आपको बता दूँ लुक फॉर का तात्पर्य तलाश करना, खोजना, और इसके लिए भी आप कह सकते हो लुक फॉर यानी सर्च करना। एक वर्ड है आपका यहाँ मटर। मटर का तात्पर्य यहाँ पे बुदबुदाना, मतलब धीरे से बोलना। एक वर्ड है आपका यहाँ ग्लाइवली, सॉरी ग्लाइवली, और ग्लाइवली का तात्पर्य है लापरवाही से, ठीक है, लापरवाही के साथ। एक वर्ड है आपका यहाँ पे हॉलो, और हॉलो का तात्पर्य है खोखला, ठीक है, औचित्यहीन, अस्तित्वहीन कह सकते हैं। एक वर्ड यहाँ पे ब्रॉडली है, और ब्रॉडली का तात्पर्य ब्रॉड यानी खुल करके, ठीक है ना। एक वर्ड यहाँ पे आपका दे रखा है एम्बेरस्ड, ठीक है ना, E M B A double R A double S E D, अगर पढ़ने में नहीं आ रहा हो तो एम्बेरस्ड का तात्पर्य होता है शर्मिंदा होना। And the next word is abound, और अबाउंड का तात्पर्य है प्रचुर यानी पर्याप्त मात्रा में होना। एक वर्ड है यहाँ पे आपका ब्लीक, और ब्लीक का तात्पर्य होता है नीरस, ठीक है, रूखा भी कह सकते हैं, नीरस कह सकते हैं, आनंद रहित कह सकते हैं, ठीक है। एक वर्ड है आपका यहाँ अनअवेयर, और अनअवेयर का तात्पर्य है बेखबर होना, अनजान होना, अनविज्ञ होना। एक वर्ड है यहाँ पे आर ओ ए एम, रोम यानी घूमना या भटकना। एक वर्ड है यहाँ पे आपका बेयरफुट, और बेयरफुट का तात्पर्य है नंगे पैर। और एक लास्ट वर्ड आपका यहाँ पे है रिकॉग्नाइज, सही से नहीं दिख रहा होगा, R E C O G N I S E, और रिकॉग्नाइज का तात्पर्य होता है पहचानना, ठीक है ना, आइडेंटिफाई भी कहते हैं, सॉरी क्या कहते हैं उसको, आइडेंटिफाई, आइडेंटिफाई, ओके। तो ये आज के जो भी हम लर्न करेंगे लेसन को, जो पार्ट, उसके ये कुछ डिफ़िकल्ट वर्ड्स थे। और अब हम देखते हैं इस पैराग्राफ को। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। हम्म, ये रहा हमारा लेसन जिसका टाइटल मैंने आपको बता दिया था, जो है लॉस्ट स्प्रिंग, और जिसकी ऑथर के बारे में मैंने आपको बताया था, जिनका नाम है अनीस जंग, ठीक है ना, अनीस जंग। तो ये इसकी ऑथर हैं। देखते हैं हम, देखें, समटाइम्स यानी कभी कभी, I find a rupee in the garbage. यहाँ पे एक जो कैरेक्टर है जिसके बारे में अभी हम बात कर रहे हैं, वो कैरेक्टर यहाँ पे साहिब है, जिसका पूरा नाम साहिब आलम है, जो कि कचरे के ढेर से कचरे को बीनने का काम करता है। यूज़फुल जो मटेरियल है, जो उपयोगी सामग्री उसको लगती है, उनको उठाने का काम करते हैं। तो वो कह रहा है कि समटाइम्स यानी कभी कभी, I find मुझे मिल, मिल जाता है, अ रुपी यानी एक रुपया, इन दी गार्बेज यानी उस कचरे के ढेर में। यहाँ पे जो लेखिका हैं आपकी अनीस जंग, वो उससे क्वेश्चन करती हैं, उससे मुलाकात होती है, तो वो कहती हैं why do you do this. तात्पर्य हुआ why do you do this यानी आप ऐसा क्यों करते हैं, मतलब ये कचरे को उठाने का काम आप क्यों करते हैं, इसके अलावा दूसरा काम क्यों नहीं करते। जैसे कि आप दूसरा काम भी कर सकते हो, आप स्कूल जाने का काम भी कर सकते हो। तो why do you do this, लेखिका कह रही है I ask साहिब, मैं साहिब से पूछती हूँ, हुम यानी जिससे, आई एनकाउंटर, एनकाउंटर मीन्स मैंने आपको बताया था एनकाउंटर यानी मुलाकात हो जाना, हुम आई एनकाउंटर जिससे मैं मिलती हूँ, एवरी मॉर्निंग यानी प्रत्येक सुबह, स्क्राउंजिंग यानी मैंने बताया था आपको स्क्राउंजिंग यानी सर्च करना, खोजना, ठीक है ना। स्क्राउंजिंग यानी जो खोज रहा होता है फॉर गोल्ड, गोल्ड का मतलब यहाँ पे सोना नहीं है बल्कि धन या संपत्ति है, जो धन को खोज रहा होता है इन गार्बेज डम्प्स यानी कचरे को गिराए जाने के, गार्बेज डम्प्स यानी कचरे को गिराए जाने के स्थान पर ऑफ my neighbourhood. Neighbourhood का तात्पर्य आप जानते ही होंगे, जो पड़ोस होता है, कि मेरे पड़ोस में जो कचरे को गिराए जाने का स्थान है, प्रत्येक सुबह मैं साहिब को वहाँ पे देखती हूँ जो वहाँ पे कुछ धन या संपत्ति को खोज रहा होता है, यूजफुल मटेरियल को खोज रहा होता है, तब मैं उससे प्रश्न करती हूँ कि आप ऐसा क्यों करते हैं। Sahib left his home long ago. Sahib ने लीव का मतलब होता है छोड़ना, सेकंड फॉर्म है लेफ्ट, यानी साहिब ने लेफ्ट यानी छोड़ दिया था his home अपने घर को, लॉन्ग अगो यानी बहुत पहले।
जो सेट यानी स्थित था amidst the green fields of Dhaka. Amidst यानी बीच में, किसके? ग्रीन फील्ड्स यानी हरे भरे खेतों के बीच में ढाका के, मतलब ढाका जो कि बांग्लादेश में है, तो ढाका के हरे भरे खेतों के बीच में स्थित उन्होंने अपना घर बहुत पहले ही छोड़ दिया था। His home is not a is not even a distance memory. His home यानी उसका घर, is not यानी नहीं है, इवन यानी यहाँ तक कि अ डिस्टेंट मेमोरी यानी अब दूर दूर तक उसको, डिस्टेंट यानी दूर दूर तक अपने घर के बारे में उसको अब याद नहीं है। ठीक है ना, यहाँ से क्वेश्चन आपका बन जाता है कि why did they leave their home from Dhaka, कि ढाका से उन्होंने अपना घर क्यों छोड़ दिया, या फिर इस प्रकार से क्वेश्चन बन जाता है कि why did the rag picker settle down at Seemapuri, कि वो लोग सीमापुरी में आकर के क्यों सेटल हो गए, क्यों बस गए थे। तो वहीं पे इसका आंसर हम यहाँ पे देखने का प्रयास करते हैं। देखो, there were many storms, there were many storms यानी बहुत से स्टॉर्म्स, बहुत से तूफान आते थे। That swept away यानी जो स्वीप अवे यानी बहा ले जाना, जो बहा ले जाते थे their fields यानी उनके खेतों को, एंड होम्स यानी उनके घरों को। His mother tells him, उनकी माँ साहिब को बताती है कि बहुत से तूफान आते थे जो उनके घरों को बहा ले जाते थे, उड़ा ले जाते थे। और that's why यानी यही कारण है कि they left यानी उन्होंने ढाका को छोड़ दिया। अब वो लुकिंग फॉर यानी तलाशते हैं गोल्ड यानी उस धन संपत्ति को या अपनी आजीविका को, इन the big city यानी बड़े शहर में, वेयर he now lives यानी जहाँ पे वो रहते हैं। ठीक है ना, तो क्या कारण था, why did they leave their green fields या फिर why did they settle down at Seemapuri, वो सीमापुरी में क्यों बस गए थे, क्योंकि there were many storms in Dhaka, Dhaka में बहुत तूफान आते थे, that swept away their homes and fields जो उनके घरों को तबाह कर देते थे, नष्ट कर देते थे। That's why they settle down at Seemapuri, और यही कारण है कि वो सीमापुरी में आकर के सेटल हो गए। अब देखते हैं हम आगे। तो लेखिका कह रही है मैंने उससे प्रश्न किया कि why do you do this, क्या आप ऐसा क्यों करते हैं? तो वो जवाब देता कि I have nothing else to do, यानी मेरे पास करने के लिए कोई दूसरा काम, I have nothing मेरे पास कुछ भी नहीं है, एल्स यानी दूसरा, टू do यानी करने के लिए, ही मटर्स, मटर मीन्स मैंने अभी बताया था आपको बुदबुदाना, धीरे से बोलना, ही मटर्स यानी वो धीरे से बुदबुदाता है, लुकिंग अवे यानी दूर देखते हुए। लेखिका कह रही है मैंने कहा गो टू स्कूल, विद्यालय जाया करो, आई से ग्लाइवली, मैंने बहुत ही लापरवाही के साथ कह दिया, मैंने लापरवाही के साथ कह दिया कि विद्यालय जाया करो, रियलाइजिंग, रियलाइज मीन्स होता महसूस करना, ठीक है ना, रियलाइज महसूस करते हुए, इमीडिएटली यानी तुरंत ही, तुरंत ही ये महसूस करते हुए कि how hollow कि how hollow, realising यानी महसूस करते हुए, इमीडिएटली यानी तुरंत ही, कि how hollow, hollow means आपको बताया था मैंने खोखला या खोखली, कि how hollow the advice must sound, कि उसकी एडवाइस, उसकी सलाह कितनी खोखली साउंड हुई थी, लगी थी या प्रतीत हुई थी, कि उसकी सलाह कितनी खोखली प्रतीत हुई थी। उसने कौन सी सलाह, उसने एक सलाह दी थी उसको, गो टू स्कूल, विद्यालय जाया करो। उसने कह तो दिया विद्यालय जाया करो, लेकिन जिस प्रकार की परिस्थिति से अभी साहेब गुजर रहा है या जिस प्रकार की उनकी आर्थिक परिस्थिति है, ऐसी परिस्थिति में उसके लिए विद्यालय जाना कोई आसान काम नहीं है। तो लेखिका ने सलाह तो दे दी, लेकिन तुरंत ही महसूस कर लिया था उसकी सलाह जो थी बहुत ही खोखली प्रतीत हुई थी। तो there is no school in my neighbourhood, वो कहता है there is no school यानी कोई विद्यालय नहीं है, इन my neighbourhood यानी मेरे पड़ोस में। When they build one यानी जब मेरे पड़ोस के लोग बिल्ड यानी बनाएँगे तो I will go, मैं विद्यालय जाऊँगा। तो लेखिका ने भी कह दिया if I start school, if I start school, यदि मैं विद्यालय शुरू कर दूँ, will you come, तो क्या तुम आओगे। I ask half joking, मैं, मैं पूछती हूँ उससे हाफ जोकिंग यानी आधे मजाकिया लहजे में। तो कहता है यस he says, वो कहता है स्माइलिंग ब्रॉडली, मतलब खुल के मुस्कुराते हुए कहता है कि हाँ मैं आऊँगा। A few days later, a few days later यानी कुछ दिनों के बाद में, आई सी हिम, मैं उसको देखती हूँ, रनिंग अप टू मी, मेरी तरफ दौड़ते हुए, और मुझसे आकर के पूछता है is your school ready, क्या आपका विद्यालय तैयार है। तो मैं कहती हूँ it takes longer, long means time के लिए, अधिक समय, अधिक समय लगता है टू बिल्ड अ स्कूल यानी एक विद्यालय बनाने में। आई से मैं कहती हूँ एम्बेरस्ड यानी, एम्बेरस्ड यानी शर्मिंदा होते हुए, at having made a promise, at having made a promise यानी अपने किए हुए वादे पर शर्मिंदा होते हुए, that was not meant, meant यानी तात्पर्य, एक ऐसा वादा जिसका कोई भी तात्पर्य नहीं था, जिसका कोई अस्तित्व, कोई औचित्य नहीं था। बट प्रॉमिसेस लाइक माइन, लेकिन मेरे जिस प्रकार का वादा मैंने किया था, प्रॉमिसेस लाइक माइन, लेकिन मेरे जैसे वादे, abound in every corner, abound यानी भरे हुए थे, इन एवरी कॉर्नर प्रत्येक कोने में, ऑफ इस ब्लीक वर्ल्ड यानी उस, उस साहिब के, उस ब्लीक यानी नीरस, उस आनंद रहित, उस रूखे संसार के प्रत्येक कोने में मेरे जैसे किए गए वादे जो है वो भरे हुए थे। अर्थात जिस प्रकार का वादा मैंने किया था, निश्चित रूप से संसार में बहुत से लोगों ने उसके साथ इस प्रकार के वादे किए थे। आज हम इतना ही पढ़ेंगे और हम आगे का जो पोर्शन है वो देखेंगे अगले वीडियो में। आप इसको निश्चित रूप से रिवाइज़ करें, इसके जो भी डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं उनको आप पहले से ही याद भी कर लिया करें। धन्यवाद।